So, here comes the part 2 of the video, how to overcome shyness right now, आप अपनी shyness अभी कैसे खतम कर सकते हो, अगर आपने इस वीडियो का part 1 नहीं देखा, तो इस चैनल पे आप दुबारा से जाहिए, इसका part 1 जरूर देखिए, क्योंकि उसमें आपको 4 ऐसे points मिलेंगे, जो बहुत जरूरी हैं आपके लिए जानने के जिससे आपनी shyness अभी खतम कर सकते हैं, अब 4 ऐसे और points जो आपको shyness खतम करने में मदद करेंगे, और वो कौन से हैं, शुरू करते हैं with the 5th point and that is, do not compare yourself with others, जाहतर लोग ऐसा करते हैं, actually बच्पन से ऐसा हो रहा है, कि आपको कभी ना कभी किसी ना किसी से compare जरूर किया गया होगा, ऐसा बोलते हैं लोग कि शर्मा जी के बेटे को देख कितना अच्छा पढ़ाई करता है, उनकी बेटी को देख, वो सारा कहना मानती है, आपको हमेशा से compare किया गया, और अब आपकी या आदत पढ़ गई है, मैं उससे तो अच्छा दिख रहा हूँ ना, मैं उससे अच्छा तो perform किया ना, आप हमेशा comparison mode पे आ जाते हो, अपने आपको compare करना बंद करो, आपके जैसा इस पूरी दुनिया में कोई नहीं है, आपका DNA यूनीक है, आप यूनीक हो, अगर आप आज ये मेरी वीडियो देख रहे हो, तो आपका comparison तो खतम ही हो गया ना, competition ही नही आप अपने आप में एक यूनीक परसान हो, यूनीक अइडेंटिटी हो, आप आज इस चीज़ को accept कर लो, कि आपको, अपने आपको किसी से भी compare नहीं करना, आपको कोई comparison ही नहीं, आपको कोई comparison ही नहीं, आगे बढ़ते हैं, अपने blessings को गिनना शुरू करो, हर इंसान के प आप ऐसी क्या चीज़ें जिसके लिए आप उपर वाले का शुक्रियादा कर सकते हो, करो न, इससे आपका confidence boost up होगा, पर अगर आप ये देखोगे कि scars क्या हैं आपके, आपके पास क्या नहीं है, तो आप खुश नहीं रह पाऊगे, इसलिए आप अपने stars को गिनना इन्हें गिनों, आपकी blessings क्या इन्हें गिनों, इससे मैंने आपको जैसे बोला कि आपका confidence level boost up होगा, आपको लगेगा कि जिन्देगी में क्या क्या अच्छा है, और इससे होगा क्या, ultimately जब confidence बढ़ेगा, आपका shyness level लगों जाएगा, कम हो जाएगा, आगे बढ़ता है, be up to date, शाय आप तब feel करोगे, जब आपको पता ही नहीं कि बोलना गया, चार्ज उन्हों के बीच में, मैं बोलूं क्या, आपको ये कब पता होगा, जब आप up to date रहोगे, हो क्या रहा है, आप शायनेस नहीं feel करोगे, आप शाय फील नहीं करोगे, आप बोल पाओगे, आपके जब कुछ नहीं पता होता, तब एक इनसान शाय फील करता है, and finally, be open, जो लोग शाय होते हैं, वो नजरे मिलाते हैं, फिर नजरे चुला लेते हैं, मैं तो देखी नहीं राताजी, आप कैसा नहीं करना, आई कॉंटेक्ट बनाओ, स्माइल करो, आप देखो आई कॉंटेक् बात करना शुरू कर देंगे, बात करो ना, easy steps है, सबसे पहले, किसी भी एक sentence से शुरू करो, मैंने openers बोलता हूँ, so कोई ना कोई opener से शुरू करो ना, कोई कैसे sentence, जिसकी ऊपर आप बात कर सकते हो, आप appreciation से शुरू कर सकते हो, सामने वाले की तारीफी कर दो, पर आप उस एक इंसान से बात करना शुरू करो, at least, करो ना, be open to the people, and start talking to them, बोलना शुरू करो, बाते करना शुरू करो, बाते करना शुरू करोगे, shyness खतम हो जाएगी, अब finally, यह सारी tips, जो मैंने आपको 8 steps बताएं हैं, यह सब आपको follow करने हैं, shyness एक दिन में, कहने की बात है क खतम हो सकती है, practice चाहिए, आज यह चीजे पता लग गई है, mental level पर काम होना शुरू हो गया, आप practically इसे implement नहीं करोगे, तो कुछ नहीं होगा, आपको action mode में आना है, आपको इन सब चीजों को implement करना है, और यह जब आप करोगे, आपकी shyness खतम हो जाएगी, this is what I am promising you, but practice चा मैं आपसे विलूम अगली वीडियो में, till that time, you go self-made.